हलो दोस्तों मैं हूँ गजाल अंसारी और आप देख रहे हैं आस तक भारत देश में साथ चर्णों में लोग सभा चुनाव हो रहे हैं साथ मई को तीसरे चरण में यूपी की दस लोग सभा सीटों पर वोटिंग संपन हुई वोटिंग खत्म होते ही मायवती ने भतीजे आकाश आनंद पर बड़ा एक्शन लेते हुए सभी को चौका दिया मायवती ने भतीजे आकाश आनंद को ना सिर्फ नैशनल कॉडिनेटर के पद से हटा दिया बलकि ये भी अलान कर दिया कि अब अकाश आनंद उत्राधिकारी भी नहीं रहेंगे भतीजे पर एक्षन लेते हुए मायवती ने ये भी कहा कि अकाश आनंद परीपको नहीं है ऐसे में उनसे जिम्मेदारियां वापस लिजाती हैं और इस बात के जानकारी मायवती ने खुद ट्विट करके दी मायवती ने अपने सोशल मीडिया अकाउंट एक्स पर ट्विट करते हुए लिखा कि अकाश आनंद को नैशनल कॉडिनेटर और अपना उत्राधिकारी खोशित किया था किन्तु पार्टी और मुवमेंट के व्यापक हित में पूर्ण परिपक्ता आने तक अभी उन्हें इन दोनों एहम जिम्मिदार्यों से अलग किया जा रहा है उन्होंने आगे लिखा कि जबकि इनके पिता आनंद कुमार पार्टी और मुवमेंट में अपनी जिम्मिदारी पहले की तरह ही निभाते रहेंगे अतहा बी एसपी का नेतरित पार्टी और मुवमेंट के हित में और बाबा साहिब डॉक्टर अमबेटकर के कारवा को आगे बढ़ाने में हर प्रकार का त्याग और कुर्बानी देने से पीछे हटने वाला है बहुजन समाजवाली पार्टी की नई पीडी के तौर पर पार्टी में एहम पदों पर न्यूक्त किये गए अकाश आनन्द की शुरुवात अच्छी नहीं रही महज पाच महिनों में ही पार्टी सुप्रीमो मायावती ने अकाश आनन्द से नैशनल कॉडिनेटर छीन लिया आपको बता दे कि मायावती ने उन्हें पिछले साल दिसंबर में ही अपना उत्राधिकारी घोशित किया था उन्होंने कहा था कि उत्रप्रदेश और उत्राखंड को छोड़ कर अकाश आनन्द पार्टी की निगा में कमजोर राज्यों में काम करेंगे मायावती ने अकाश को 2024 के लोक सभाज चुनाव से पहले बड़ी जिम्मेदारी सौपी थी ऐसे में चुनाव एलान के साथ अकाश आनन्द ने तावर तोड रैलिया शुरू कर दी और आकरमक तेवर के साथ प्रचार कर बस्पा के पक्ष में राजनितिक मोहल बनाने के लिए मशक्कत कर रहे थे लेकिन अचानक ऐसा क्या हुआ और क्या वज़ा थी कि मायवती को पांच महिने में ही अकाश आनन्द से आपरीवक्तता दिखने लगी और उन्हें सारी जिम्मेदारी से मुक्त करना पड़ा तो चलिए बता आते हैं आपको सबसे पहली वज़ा नगीना में रावण पर हमला मायवती ने अकाश को उत्तरप्रदेश और उत्राखन को छोड़कर बाकी राज्यों में काम करने के लिए कहा था इस दोरान आकाश आनंद ने आकरमक तेवर अख्तियार कर रखा था नगीमना में जनसभा में उन्होंने अजास हमाजपार्टी के अध्यक्ष और नगीना का प्रत्याशी चंद्रिशेखर आजाद उर्फ रामड पर सीधा हमला बोला था जो बसपा को पसंद नहीं आया दूसरी वजह सीतापूर रैली में दिया भाशन उन्होंने सीतापूर के राजा कॉलेश में एक जनसभा को संबोधित किया था रैली में आकाश आनंद ने क्या कुछ कहा था पहले आप ये सुनने जे खतम होने का और यहां पर बहुजन समाज पार्टी की सरकार बनाकर बहन जी को प्रधान मंतरी बनाकर यहां पर उत्य परदेश में बहुजन समाज पार्टी का राज काईम करने का साथियो अगर हमारी बात सोड़ी जादा चुप गई हो और इलेक्शन कमिशन को लगे कि हमें तालिबान नहीं बोलना चाहिए था या भाजपा को आतंगवादी नहीं बोलना चाहिए था तो हम उनसे दुर्खवास करेंगे कि यहां उतर के आके देखें और गाउं गाउं में गूमें और पता करें कि यहां के जो बहन बेटिया हैं जो हमारे युवा हैं वो किस हालत में जी रहे हैं वो खुद समझ जाएंगे कि जो हमने कहा वो गलत नहीं वो सत्त है वो सच है वो हमारी अवामा जी रही है सातियो रोजगार पर एक और टिपनी करी थी आदर नियन परधानमंत्री जी ने उन्होंने कहा था कि भाई सरकारी नोक्रिया नहीं है तो क्या हुआ ठल रहा है न वो भी तो रोजगार है अब आप ही बताईए इतनी पढ़ाए लिखाई कराकर अपने बच्चे को आप पढ़ा तलवाएंगे क्या बहुजन समाज पड़ा लिखा समाज है वो पकोड़े तलने के लिए नहीं पैदा हुआ है वो यहाँ अपने भारत की सम्विधान के आधार पर चल कर अपने भारत को आगे बढ़ाने का काम करेगा बहुजन समाज पहला समाज लटका है इतनी तेज तेज तूप में आप हमें यहाँ सुनने आए हैं हमारी माताएं बेहने जो आज इतनी बड़ी संक्या में यहां मौजूद हैं हमारे सभी युवा साथी जो आज इतनी गरम जोशी के साथ यहां मौजूद हैं हमारे सभी बड़े बुजर्ग हमारे सभी संथ अप सभी को तेह दिल से धन्यवाद कि आप इतनी कड़ी गर्मी में हमें सुन रहे हैं तो आपको तेह दिल से धन्यवाद तो सुना आपने इनके निशाने पर ज्याद तर BJP और PM मोधी ही थे सीधापूर में दिये भाशन में उन्होंने PM मोधी का कई बार नाम लिया और सीधे केंद्र की सरकार को गदारों की सरकार आतंगवादियों की सरकार तक कह दिया यहां तक की कह दिया कि इस बार ये वोट लेने आएं तो जूता तयार रखियेगा 28 अप्रैल को सीधा पूर में दिये भाशन के बाद आकाश आनंद पर चुनाव आयो का एक्शन हुआ और केस भी दर्च हुआ माना जा रहा है कि यही भाशन उनके करियर पर बड़ा ब्रेक लदा गया कम से कम इस लोग सभा चुनाव में तो अकाश आनंद का ये भाशन आखरी साबित हो गया बताया जाता है कि अकाश को भाशा पर सयम रखने के लिए कहा गया था लेकिन वो माने नहीं मायावती की राजनिती की एक बड़ी खास्यत रही है कि वो विरोधियों पर हमला करती हैं तो चाशनी में डुबो कर उन्हें आपा खोते हुए नहीं देखा किया वो अब शब्द बोले बिना भी विरोधियों को पस्त करने की ताकत रखती हैं अब अकाश आनंद बसपा प्रमु की उस राजनिती में फिट नहीं बैट रहे थे यहीं वज़ा है कि मायावती को अकाश आनंद पर बड़ा फैसला लेना पड़ा फिरहाल दोस्तों इस खबर में इतना ही हमारे चैनल को जाद जाद शेयर करें सबस्क्राइब करें और नॉटिफिकेशन के लिए बैल आइकन को दबाना ना भूलें